से ऐसा कहें, जैसे आप इसका अर्थ लगाते हैं, तेविज दिसेंबर, विश्वास की घोशना, मैं घोशना करता हूँ कि मैं विशेश, असदारन और आलोकिक हूँ, मैं घोशना करता हूँ कि मैं लोगों का निर्मान करता हूँ, मैं दूसरों को उनकी जीवन में सर्विश मैं उनकी महांता के बीच के आहान करता हूँ, उन्हें उचा उठने और वह सब बनने में मदद करता हूँ, जिसे ईश्वर ने उन्हें बनने के लिए बनाया था। मैं मसीहां में सुसर्जित हूँ कि पुराने कच्रे को नया बनाने के लिए, कई पीडियों की नीव को मजबुत करने के लिए, मैं दरार का पाटने वाला पत्थो का सुदारख हूँ, जहां सभी मसीहां के ग्यान में वास करते हैं, यह मेरी गोशना है। दीविय स्वस्ती की स्विकारोकित, ईश्वर का जीवन मेरे पूरे अस्तित्वब में फैला हुआ है, मैं स्वस्त में फलता फुलता हूँ, मैं अपने पूरे दिनों में सदा बढ़ती महिमा में चलता हूँ, जो कुछ भी मुझे चिंतित करता है वो समर्द होता है, मैं परम मैं धनी हूँ, मैं शक्तिशाली हूँ, मैं अभिशिक्त हूँ, मैं स्वतंत्रा हूँ, मैं इश्वर का प्रिया हूँ, मैं इश्वर और मानवजाती का क्रिपा पातरा हूँ, मैं वहीं बोलता हूँ जो मैं देखना चाता हूँ, न की जो मैं देखता हूँ, मैं एक अनमोल ब और फलता-फलता रहूंगा मेरा पता मुर जाता नहीं है और जो कुछ भी मैं करता हूँ वो ये शुक के नाम में समर्ध होता है चीज़ें हमेशा मेरे लिए येशु के नाम काम कर रही है मैं मसीहा येशु में हर आद्वितिक आशिरवद का प्राप्ट करता हूँ मैं एक आत्मा हूँ, मेरी आत्मा में एक अंतर्मन है, मेरी आत्मा और मेरा अंतर्मन एक बहुत इक शरीर में रेते हैं, मेरी आत्मा मेरे अंतर्मन को निर्देश देती है, मेरा अंतर्मन सुनता है, प्राप्त करता है, और मेरे शरीर को निर्देश देती है, और मेरा शरीर येशु के नाम में मैं अपनी शरीर से बोलता हूँ ईश्वर का विनाजी जीवन मेरी जीवन में हमीशा सफ़श्ट और व्याक्त होता है। अपड़ों और उतकों से सामन्य वेंटिलेशन और परफिशन अनुपाद बनाये रखने के लिए बात करता हूँ, मैं अपनी किड़नी लिवर और अगनशायें को पुर्णता बोलता हूँ, मेरी खून की हर कोशिका में जीवन है, मेरी हड्या जोड और काटिले सरेकित मजब और डिड़ है, मेरे पूरे उपरे और निचले अंग उतकुष रूप से कारिय करते है, मेरी आखे स्वष्ट रूप से और पुरी तरह से देखती है, और मेरे कान काम करते है बहतरीन, मेरी तवच्छा एक नवजा शिश्यों और इश्वर की सुन्दरता की तरह चिकनी और स्वष्ट है, मेरे बालों के रूम काज गए है, मैं अपने बालों को सिर रहने की आग्या देता हूँ, और जहां रिद्धी के अविश्यक्ता होती है, मैं अपने रूम में विकास छोड़ता हूँ, मेरे दात, मसुरे, जबडी के हड़िया और तंत्री का और रक्त की आप पदार्तों को पचाने, अफशोषित करने और आत्मसत करने में सक्षम है, और चया पची अफशित उत्पादनी में तुरुप से उसरजित होते हैं, में खाने, तकनीक, मेडिया, शितल्दा, अपशप, आलस, अधिक नीन, सुस्ती और बाद्यकारी, खरीदारी में सभी प पदार्तों धूल जानवरों आदी अलर्जी का मुझे पर कोई अधिकार नहीं है, इश्वर ने मुझे इन सारी चीज़ों पर अधिकार दिया है, मेरा प्रजनन तंत्र प्रयात मात्र में और अच्छी गतिशिल्ता वाले शुक्रोनाओं का उत्पादन और जमा कर रहा है, मेरा प्रजनन तंत्र समय पर अंडी की कोशिकाओं का उत्पादन कर रहा है, जनम तक ब्रून की रक्षा और पोशन कर रहा है, मेरी शरीर का हर अंग हर कोशिका पुर्णता में कारिय करता है, जिसके लिए इश्वर ने इसे कारिय करने के लिए बनाया है, और मैं मेरी शरी महीं महा अलेलुया आमें पूतर इश्वर मुझे प्यार करते हैं मुझे पता है कि मैं जानता हूँ आमें